यस एवरीवन, कल की क्लास के आगे हम लोग कंटिन्यू कर रहे हैं Haloalkane में जो सेकंड पोर्शन मैं आप लोगों को अभी करवाने वाला हूं इस वीडियो के अंदर। कल जो हमने पढ़ा था उससे रिलेटेड सबसे पहले एक क्वेश्चन मैं लेके आया हूं इस वीडियो के अंदर, उसी पोर्शन से रिलेटेड है। कल हमने Haloalkane या एल्काइल हैलाइड को बनाने की विधियां यानी कि मेथड ऑफ प्रिपरेशन पढ़ा था। तो जब कल हमने मेथड ऑफ प्रिपरेशन पढ़ा था तो उसमें एक मेथड आया था हेलोजिनेशन ऑफ एल्केन, यानी एल्केन के हेलोजनीकरण के द्वारा। एक सवाल उसी से संबंधित है जो ncert में दिया हुआ भी है और अक्सर एग्जाम में ऐसे सवाल पूछे जाते हैं, identify all possible monochloro structural, identify all possible monochloro structural isomer of the compound isopentane upon monochlorination. First of all isopentane जो है उसका स्ट्रक्चर होता है ये, जो एग्जामिनर हमें बना के देगा बाकायदा। मैंने अभी बनाया नहीं, बट दैट्स ओके। नॉमेनक्लेचर भी आप लोग सीख चुके हो, नॉमेनक्लेचर के वीडियो डले हुए हैं, ठीक है बच्चों। तो नॉमेनक्लेचर आप वहां वीडियो पहला दूसरा वीडियो आप ऑब्जर्व करोगे तो नाम देखना भी आपको आना चाहिए, नाम से स्ट्रक्चर बनाना। आइसोपेंटेन का स्ट्रक्चर ये होता है। अब आइसोपेंटेन के क्लोरिनेशन का क्या मतलब हो गया? Cl2 in the presence of light, ultraviolet visible radiation. इसकी प्रेजेंस में जब एल्केन पर क्लोरीन डाला जाता है तो क्लोरो एल्केन यानी कि Haloalkane बनता है। ये हेलोजिनेशन ऑफ एल्केन का केस है। पर बच्चों जहां तक बात है आइसोपेंटेन में, अगर आप देखोगे तो आपको one degree, one degree, one degree, three degree और टू डिग्री, तो कुल मिलाकर के आप लोगों को यहां पर अलग-अलग तरह के चार हाइड्रोजन्स या मैं कह दूं चार कार्बन्स दिखाई देंगे। चार कैसे देखना कि ये वाले दोनों तो सेम है, ये वाले दोनों वन डिग्री सेम है, लेकिन ये वाला वन डिग्री अलग है। कैसे अलग है इसे समझने के लिए मैं क्या कर रहा हूं, मैं यहां पर पॉसिबल मोनोक्लोरो प्रोडक्ट बना रहा हूं। मोनोक्लोरो का मतलब है एक बार क्लोरिनेशन, एक बार क्लोरिनेशन मैंने इस पे बनाया। अच्छा मैं क्या कर रहा हूं, मैंने इसे मार्क कर दिया ए, इसे बी, इसे सी और ये दोनों वाले कार्बन डी, है ना। तो क्या बनेगा देखना, ए वाली कार्बन पे जो हाइड्रोजन है वहां से एक हाइड्रोजन सब्स्टिट्यूशन होके क्लोरीन अटैच हो जाएगा। क्या बन के आएगा? Isopentyl chloride. एक monochloro product plus two degree B carbon पे यदि सब्स्टिट्यूशन हो जाए, प्रतिस्थापन हो जाए क्लोरीन का, तो क्या बन के आएगा? तो ये बनेगा दूसरा प्रोडक्ट। प्लस इसी आइसोपेंटेन में यदि थ्री डिग्री पर क्लोरीन जाके सब्स्टिट्यूशन कर दें तो क्या बनेगा, एक हाइड्रोजन हटता है और Cl जुड़ जाता है। सब्स्टिट्यूशन का केस बनता है, फ्री रेडिकल मैकेनिज्म से होता है। कल वाले वीडियो को जैसे ही आप लोग देखोगे, आज वाला वीडियो भी आपको पूरा समझ में आ जाएगा। अभी जो स्टूडेंट्स लाइव इंटरेक्ट कर रहे हैं वो जितना अभी समझ में आ पा रहा है ये, क्योंकि इसके बाद आगे का टॉपिक आपको बहुत आराम से समझ में आएगा। केवल एक दो सवाल मैं कल वाले लेके चल रहा हूं, जैसे ही आप कल वाला वीडियो देखोगे आज वाला आपको पूरा समझ में आ जाएगा। ये भी वीडियो आप लोगों को आराम से चैनल पे अपलोड मिलेगा। और एक बार आप थोड़ा सा कॉन्सेप्ट लेके चलिए, तीसरा प्रोडक्ट यहां से और चौथा जो प्रोडक्ट होगा वो यहां से बन जाएगा। अब आप देखना कि ये और ये कार्बन पे क्लोरिनेशन कराने पर बिल्कुल एग्जैक्ट सेम प्रोडक्ट आएंगे, जबकि यहां से अलग आया, यहां से अलग आया, यहां से अलग आया। टोटल चार मोनोक्लोरो प्रोडक्ट आइसोपेंटेन के मोनोक्लोरिनेशन से बनके आएंगे, स्ट्रक्चरल आइसोमर्स। क्लियर? वो चार प्रोडक्ट मैंने आपको बता दिए। ये ncert लेवल का क्वेश्चन होता है। नेक्स्ट देखो, एक और चीज मैं आपसे शेयर करता हूं। कल हमने एल्काइल हैलाइड बनाने की विधियां सीखी, मेथड ऑफ प्रिपरेशन पढ़ा। वहां पर हमने एल्कीन पर HBr का एडिशन भी पढ़ा। एल्कीन पर HBr के एडिशन में जब हम स्टाइरीन का केस ले तो मार्कोनिकॉफ एडिशन होता है, और मार्कोनिकॉफ एडिशन में Br उस कार्बन पे जुड़ता है जिस पर हाइड्रोजनों की संख्या कम, नंबर ऑफ हाइड्रोजन्स कम होते हैं। क्लियर? तो ये क्या बन के आया? मेजर प्रोडक्ट मार्कोनिकॉफ बन के आया। चलिए इसके बाद मैं आपके सामने लेता हूं आगे के टॉपिक्स। चैप्टर चल रहा था हम लोगों का, चैप्टर है Haloalkane या एल्काइल हैलाइड, और इसका लेक्चर नंबर टू यानी कि पार्ट टू हम लेके चल रहे हैं। इस चैप्टर का आगे का पोर्शन हम लोग लेके चल रहे हैं, और इस पोर्शन में मैं अभी आपके सामने सबसे पहले स्टार्ट कर रहा हूं फिजिकल प्रॉपर्टी। फिजिकल प्रॉपर्टी को हिंदी में कहते हैं भौतिक गुण। और भौतिक गुणों में क्या-क्या चीजें आती हैं बच्चों? भौतिक गुणों में आती है भौतिक अवस्था यानी कि फिजिकल स्टेट, सॉलिड है, लिक्विड है, गैसियस है, कैसी नेचर है, उसकी प्रकृति कैसी है।
उसके बाद आती है बॉइलिंग पॉइंट क्वथनांक, मेल्टिंग पॉइंट गलनांक, सॉल्युबिलिटी विलेयता, हाँ, एटसेट्रा। इससे संबंधित चीजें जो होती है, डेंसिटी, घनत्व, ये सब चीजें भौतिक गुणों में आती हैं। तो यदि हम बात करें हेलो एल्केन्स यानी कि आर एक्स एल्काइल हैलाइड के भौतिक गुणों की या फिजिकल प्रॉपर्टी की, तो सबसे पहली बात जो मैं आपसे शेयर कर रहा हूं यहाँ पे वो है बॉइलिंग पॉइंट। बॉइलिंग पॉइंट अब केवल और केवल हर चैप्टर में हमें, किसी भी चैप्टर में हमें केवल उन फिजिकल प्रॉपर्टीज पे फोकस करना है जिनसे एग्जाम में सवाल बन सकता है। तो मैं आपको ये नहीं बता रहा हूं कि मिथाइल क्लोराइड गैस होती है, इथाइल क्लोराइड गैस होती है और आगे के मेंबर लिक्विड होते हैं, हाँ, क्लोरोफॉर्म लिक्विड होता है। मैं ये सब चीजें शेयर नहीं कर रहा हूं, मैं वो चीज आपको बता रहा हूं फिजिकल प्रॉपर्टी में जहां से एग्जाम में सवाल बन सकता है। तो इसलिए सीधे आ जाते हैं बॉइलिंग पॉइंट या क्वथनांक। बॉइलिंग पॉइंट को शॉर्ट में बीपी भी कहते हैं। याद रखना, बॉइलिंग पॉइंट जो है क्या होता है, किसी भी लिक्विड को बॉइल करने के लिए जो टेम्परेचर की रिक्वायरमेंट है, यानी कि उस लिक्विड को वाष्प में, हाँ, क्या गैस में कन्वर्ट करने के लिए, वेपर बनाने के लिए जिसकी, जिस टेम्परेचर की, जिस तापमान की रिक्वायरमेंट होती है, वो कहलाता है उसका बॉइलिंग पॉइंट। इसी तरह किसी ठोस को या सॉलिड को गलाने के लिए, यानी कि द्रव बनाने के लिए, लिक्विड बनाने के लिए जिस टेम्परेचर की रिक्वायरमेंट होती है वो कहलाता है उसका मेल्टिंग पॉइंट या गलनांक। मैं बात कर रहा हूं लिक्विड्स के बॉइलिंग पॉइंट की, ये ध्यान रखना। सबसे पहली बात, एल्काइल हैलाइड के बॉइलिंग पॉइंट उनके कॉरस्पॉन्डिंग एल्केनों से ज्यादा होते हैं। हम्म, क्या कहा मैंने? एल्केनों से ज्यादा होते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि एल्काइल हैलाइड के अंदर एक्स और कार्बन के बीच पार्शियल पोलरिटी प्रेजेंट है, और पार्शियल पोलरिटी का मतलब ध्रुवणता, एक्स की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कार्बन से ज्यादा है और बॉन्ड में पोलरिटी है, और इसी की वजह से एल्काइल हैलाइड्स में इंटरमोलिकुलर अट्रैक्शन यानी कि intermolecular force of attraction present होंगे। इंटरमोलिकुलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन का मतलब है अंतराण्विक, अ, आकर्षण, आ-, अणुओं के बीच में यानी मॉलिक्यूल्स के बीच में आपस, आपस में अट्रैक्शन रहता है। इस पोलरिटी की वजह से ये अट्रैक्शन ज्यादा होता है। डाइपोल डाइपोल अट्रैक्शन, हाँ, वांडरवाल फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, तो ये कुछ फोर्सेस जो है वो कहीं ना कहीं इनके अणुओं को, इनके मॉलिक्यूल्स को आपस में बांध के रखते हैं। जब अणु आपस में ज्यादा बंध के रहेंगे, मॉलिक्यूल आपस में ज्यादा पास पास होंगे, टाइटली बाउंडेड होंगे, तो उन्हें तोड़ने के लिए, उन्हें गैस में कन्वर्ट करने के लिए ज्यादा टेम्परेचर की आवश्यकता होगी।
तो थोड़ा सा कॉन्सेप्ट अगर आप लेके चलो तो पहला फिजिकल प्रॉपर्टी बॉइलिंग पॉइंट ये कहता है एल्काइल हैलाइड का बॉइलिंग पॉइंट करस्पॉन्डिंग उनके जैसे एल्केनों से ज्यादा होता है। इसमें पोलरिटी नहीं है, इसमें पोलरिटी। नाउ जो नेक्स्ट कॉन्सेप्ट आपको सीखना है बच्चों, वो ये है कि अगर हम एल्काइल हैलाइड में हैलोजनों को चेंज करें, iodine, bromine, chlorine and fluorine, अगर हम चेंज करें हैलोजन अलग-अलग हम लें, iodine, bromine, chlorine and fluorine, तो यहाँ पर एक तो इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी का डिफरेंस आ रहा है, फ्लोरीन की विद्युत ऋणता इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी ज्यादा है, आयोडीन की कम है। दूसरा, इनकी साइज में फर्क आ रहा है, साइज फ्लोरीन का छोटा है जबकि आयोडीन की तरफ आप चलते हो हेलोजन में तो साइज बढ़ता है। याद करो, मैं कल के वीडियो में भी शेयर कर चुका हूं, आप देखना, और नहीं तो वैसे आप जानते होंगे पी ब्लॉक में halogen up to down size बढ़ता है, विद्युत ऋणता इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी कम हो जाती है। ठीक है, देखो बेटा अनु, आ, हरिराम, ये जो आप पूछ रहे हो ये आप अब पंकज सर से डिस्कस करना भी फिजिक्स की क्लास में cuet के बारे में, और वीडियोस डले हुए हैं, आपको पूरी जानकारी, पूरे वीडियो डले हुए हैं बेटा यूट्यूब चैनल पे, तो आपको पूरी जानकारी उस, उस वीडियो में मिल जाएगी, है ना। cuet की नहीं, अभी हम केमिस्ट्री पढ़ रहे हैं। वॉइस ठीक करें, वॉइस ठीक आनी चाहिए बेटा, वॉइस ठीक ही है, वॉइस में ऐसा कोई इशू है ही नहीं। हाँ भाई आदित्य बताना जरा, वॉइस क्लियर पहुँच रही है क्या? आदित्य कह रहा है बिल्कुल सही आ रही है, हरिराम कह रहा है बिल्कुल सही आ रही है, हाँ फिरोज बिल्कुल सही जा रही है, बाकी बच्चों के पास बिल्कुल सही पहुँच रही है। तो आपका टेक्निकल इशू है, आपका टेक्निकल इशू है। पहले तो ये एजुकेशन नाम से आपका कोई टेक्निकल इशू होगा बेटा, है ना, आप अपने टेक्निकल इशू को सॉल्व करो, इंटरनेट इशू होगा, अपने आप आपके पास वॉइस ठीक पहुँच जाएगी, है ना, बाकियों के पास अच्छे से पहुँच रही है। तो देखो बॉइलिंग पॉइंट की बात कर रहे हैं, सवाल बनता है इस चैप्टर से बॉइलिंग पॉइंट का। पहले तो एल्काइल हैलाइडों का बॉइलिंग पॉइंट एल्केनों से ज्यादा है, ठीक है, कॉन्सेप्ट भी आपने देख लिया। दूसरी बात, अगर अलग-अलग हेलोजन चेंज करें तो साइज फैक्टर डोमिनेंट रहता है। कौन सा फैक्टर? Size factor. साइज बढ़ती है, साथ ही साथ नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बढ़ जाते हैं।
दो चीजों का ध्यान रखना बच्चों, फ्लोरो से क्लोरो से ब्रोमो से आयोडो की तरफ चलोगे साइज बढ़ जाएगा, नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन बढ़ जाएँगे। कॉन्सेप्ट कहता है इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, अंतराण्विक जो आकर्षण है अणुओं के बीच में वो बढ़ जाता है, और वो बढ़ जाता है van der Waals force of attraction बढ़ जाता है। तो अलग अलग हेलोजनों के रिस्पेक्ट में यदि हम बात करें तो एल्काइल आयोडाइड का बॉइलिंग पॉइंट सबसे ज्यादा, ब्रोमीन का उससे कम, क्लोरीन का उससे कम और फ्लोरीन का सबसे कम। इसका मतलब पता है क्या है? ध्यान रखना एक बात, एल्किल के अंदर कार्बन की संख्या समान होनी चाहिए। हाँ, इस चीज को ध्यान रखना है। क्या कह रहा हूँ मैं, ये देखो नीचे लिख दिया मैंने एक उदाहरण, एग्जांपल, मेथिल लगा दिया मैंने और केवल हेलोजनों को चेंज कर दिया। आपको ये ध्यान रखना है, अगर नंबर ऑफ कार्बन ही अलग-अलग आ गए तो ध्यान रखना बॉइलिंग पॉइंट अलग-अलग चलते हैं। सबसे पहली बात, आर की नेचर सेम है और हेलोजन बदले तो एल्काइल आयोडाइड्स के बॉइलिंग पॉइंट सबसे ज्यादा और ग्रेजुअली डिक्रीज होंगे ब्रोमो से क्लोरो से फ्लोरो की तरफ जब आप इसमें चलोगे। Concept size factor, number of electron increase होना, क्लियर। अब देखो इसमें थोड़ा सा आगे बॉइलिंग पॉइंट का ही सवाल बनता है ज्यादा इसमें, आप चेक कर लेना किसी भी एग्जाम को उठा करके। अगर मैं आगे चलूं तो मैं एक चीज और बता देता हूँ आप लोगों को कि बॉइलिंग पॉइंट जो बीपी होता है that is directly proportional to the number of carbon. आप इलेवेंथ क्लास में पढ़ते हो इस चीज को, एल्केन वाले चैप्टर में। इलेवेंथ क्लास में एल्केन वाले चैप्टर में भी आप इसे पढ़ते हो कि एल्केनों के अंदर भी हम यही पढ़ते हैं कि जैसे जैसे नंबर ऑफ कार्बन बढ़ते हैं मॉलिक्यूलर मास बढ़ता है, अणुभार बढ़ता है, जैसे जैसे बढ़ता है कहीं ना कहीं इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स ऑफ अट्रैक्शन बढ़ता है, बॉइलिंग पॉइंट भी बढ़ता है। डायरेक्टली प्रोपोर्शनल का मतलब है number of carbon, carbon atom की संख्या बढ़ना मतलब बॉइलिंग पॉइंट भी बढ़ना। लेकिन आप ये भी पढ़ के आते हो इलेवेंथ क्लास के एल्केन वाले चैप्टर में कि अगर कार्बन की संख्या समान है, नंबर ऑफ कार्बन सेम है और शाखाएँ बढ़ा दी यानी ब्रांचिंग बढ़ा दी, तो ध्यान देना कि ब्रांचिंग के इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है। वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट। ऐसे ही छोटे-छोटे सवाल पूछे जाएँगे cuet में जो नीट और जेई लेवल से बिलोंग करते हैं। फिजिकल प्रॉपर्टी के सवाल अक्सर आते हैं एग्जाम्स में, कंपटीशन में, जो इस तरह का लेवल है। एक बार होल्ड करना उमेश।
रिवीजन के साथ साथ बेटा जो आपने इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ा होगा वो थ्योरेटिकल पढ़ा होगा, या आपसी चेक, आपसी बातें मत करो इसमें बेटा। एक मिनट रुको, मैं बात कर रहा हूं आप लोगों से बॉइलिंग पॉइंट की। तो जैसे हम इलेवेंथ क्लास में पढ़ते थे सेम वैसा ही कॉन्सेप्ट हम जो एल्केन वाले चैप्टर में पढ़ते थे वो एल्काइल हैलाइड पे अप्लाई होगा, बिल्कुल हो रहा है। नंबर ऑफ कार्बन बढ़ने से बॉइलिंग पॉइंट बढ़ेगा। फॉर एग्जाम्पल मैंने ले लिया मिथाइल क्लोराइड और फिर मैंने ले लिया एथिल क्लोराइड और फिर मैंने ले लिया नॉर्मल प्रोपिल क्लोराइड। ये तीन कार्बन तक ले लिए मैंने। मान लीजिए मैं इसके बाद में आगे चौथे कार्बन तक पहुंचता, पांचवें तक जाता, यानी कि meth, eth, prop, but, pent. तो कुल मिलाकर के केमिस्ट्री ये कह रही है कि जैसे जैसे नंबर ऑफ कार्बन बढ़ते हैं बॉइलिंग पॉइंट भी बढ़ता है। तो ये मैंने इंक्रीजिंग ऑर्डर कह दिया, सबसे कम इसका, फिर एथिल क्लोराइड का, फिर प्रोपिल क्लोराइड का, आगे चलोगे ब्यूटिल क्लोराइड। ये बॉइलिंग पॉइंट का इंक्रीजिंग ऑर्डर। लेकिन ब्रांचिंग का कॉन्सेप्ट क्या कहता है? ब्रांचिंग का कॉन्सेप्ट ये कहता है कि नंबर ऑफ कार्बन सेम है, नंबर ऑफ कार्बन सेम है, लेकिन ब्रांचिंग बढ़ गई। अब ब्रांचिंग बढ़ने से क्या मतलब है, इसको समझना। इस तरह का केस मैं लेता हूं आपके सामने। Number of carbon, number of hydrogens बिल्कुल सेम है तीनों के अंदर। ये तीनों के अंदर चार चार कार्बन है, butyl, secondary butyl, tertiary butyl chloride है। हाँ, नंबर ऑफ कार्बन सेम है और नंबर ऑफ कार्बन सेम होने के बाद अगर ब्रांचिंग में फर्क आ जाए तो ब्रांचिंग बढ़ने से सरफेस एरिया घट जाता है, कम हो जाता है, इंटरमॉलिक्यूलर अट्रैक्शन कम हो जाता है। इसी वजह से हाँ, जितनी लंबी चेन होगी इंटरमॉलिक्यूलर अट्रैक्शन उतना ज्यादा होगा। सबसे ज्यादा boiling point normal butyl chloride, फिर सेकेंडरी और उससे कम टर्शरी ब्यूटिल। तो ध्यान रखना, ये मैंने डिक्रीजिंग ऑर्डर, तो मैंने आपको ये एक रिलेशन बताया है कि नंबर ऑफ कार्बन एटम बढ़ेंगे तो बॉइलिंग पॉइंट बढ़ेगा, ब्रांचिंग बढ़ेगी तो बॉइलिंग पॉइंट घटेगा, कम हो जाएगा। लेकिन शर्त इतनी सी है कि हेलोजन बिल्कुल सेम होना चाहिए। अगर हेलोजन ही डिफरेंट कर दिया तो आपको पता है आयोडीन वाले एल्काइल हैलाइड्स का बॉइलिंग पॉइंट सबसे ज्यादा होता है। क्लियर? तो ये सारे कॉन्सेप्ट्स फिजिकल प्रॉपर्टी के आप लोगों को बहुत अच्छे से याद करके जाने हैं cuet के एग्जाम के अंदर।
फिलहाल ये बातचीत चल रही थी फिजिकल प्रॉपर्टी की, और अब मैं आपको तुरंत ले चलता हूं केमिकल रिएक्शंस की तरफ, यानी कि केमिकल प्रॉपर्टी की तरफ। केमिकल रिएक्शंस, रासायनिक गुण, केमिकल प्रॉपर्टी। जो सीखने की चीज थी ना फिजिकल प्रॉपर्टी में एल्काइल हैलाइड्स की, वो केवल बॉइलिंग पॉइंट थी। इसमें सॉल्युबिलिटी, डेंसिटी वगैरह और भी बहुत सारी चीजें हैं, लेकिन वो हमारे काम की नहीं है, क्योंकि एग्जाम में उनसे सवाल बहुत कम आते हैं। हमें उन चीजों पर ज्यादा फोकस करना चाहिए जहां से सवाल ज्यादा आने के चांसेस होते हैं। ध्यान रखना, रासायनिक गुण या केमिकल रिएक्शंस क्या होती हैं, एल्काइल हैलाइड कौन-कौन सी अभिक्रियाएं, कौन-कौन सी रिएक्शंस देता है, ये कहलाएगी उसकी केमिकल प्रॉपर्टी। क्लियर? हाँ भाई, सबसे पहले तो ये आशुतोष, आदित्य और फिरोज तीन कैंडिडेट बने हुए हैं मीटिंग के अंदर लाइव। रिप्लाई देंगे कि फिजिकल प्रॉपर्टी जो आपको सिखाई एल्काइल हैलाइड की, क्या वो आपको समझ में आई? थंब इंप्रेशन से आप रिप्लाई करेंगे मुझे। फिजिकल प्रॉपर्टी जो आपको बताई मैंने, एकदम सटीक समझ में आ गई आप लोगों को। गुड, क्लियर। रेगुलरिटी आप मेंटेन रखोगे क्लास में, आपको सारी चीजें समझ में आएगी। और आपको बस करना इतना सा होता है कि डेली टू डेली आप घर पे बैठ के सेल्फ स्टडी करके इस पूरे मैटर को रिवाइज भी करेंगे। बस इतना सा आपको करना होगा। केमिकल रिएक्शन में एल्काइल हैलाइड्स जो है वो तीन तरह की रिएक्शंस में इन्वॉल्व होते हैं। A nucleophilic substitution, B elimination, elimination और सी है रिएक्शन विथ मेटल। मैंने कहा एल्काइल हैलाइड पर तीन तरह की केमिकल प्रॉपर्टी आप देखोगे, तीन तरह की केमिकल रिएक्शंस वो देते हैं। पहली है सब्स्टिट्यूशन। सब्स्टिट्यूशन में न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन देखा जाता है, जिसे एसएन भी बोला जाता है। दूसरी है एलिमिनेशन। एलिमिनेशन के अंदर अलग तरह की केमिस्ट्री चलेगी, मैं अभी शेयर करूंगा। और तीसरी है रिएक्शन इनकी मेटल के साथ। बस ये तीन रिएक्शंस आप लोगों को सीखनी है। अब बारी आती है सबसे पहले ए न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन की। हिंदी में बोलेंगे नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस, नाभिक स्नेही प्रतिस्थापन अभिक्रिया, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन एस एन। क्या होता है जरा ध्यान देना, ध्यान देना। एल्काइल हैलाइड की अगर हम बात करें, मैंने कल के वीडियो में भी आप लोगों से शेयर किया, मैं आज भी बता रहा हूं इस चीज को।
इसमें क्या होता है, हैलोजन की इलेक्ट्रॉन नेगेटिविटी कार्बन से ज्यादा है, तो सिग्मा बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन, जो CX बॉन्ड है सिग्मा, उसके इलेक्ट्रॉन हैलोजन की तरफ अट्रैक्ट हो गए। हैलोजन ने बॉन्ड के इलेक्ट्रॉनों को अट्रैक्ट किया, पार्शियल नेगेटिव पॉजिटिव चार्ज आया, पोलरिटी आ गई। आप ढंग से चेक करो, एल्काइल हैलाइड में जो हैलोजन से अटैच कार्बन है ना, उस पर पॉजिटिव चार्ज आ रहा है, मतलब इलेक्ट्रॉनों की कमी हो गई है, डेफिशिएंसी हो गई है, विच मींस ये सेंटर अब एक इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर बन चुका है। एल्काइल हैलाइड को इलेक्ट्रोफाइल में गिना जाता है बच्चों, हाँ, टाइप ऑफ रिएजेंट के अंदर अगर हम बात करें तो alkyl halide is consider into the electrophiles because electrophilic carbon है। And now this will attract a nucleophilic portion of any reagent. ये किसी भी रिएजेंट के नाभिक स्नेही न्यूक्लियोफिलिक पोर्शन को अट्रैक्ट करता है, और जैसे ही अट्रैक्ट करता है वो इस पर अटैक करता है और एक्स को निकाल देता है। तो एक जनरल रिप्रेजेंटेशन लिखता हूं बच्चों आपके सामने कि when alkyl halides are treated with any nucleophile, then nucleophile attack करके बनाता है ये प्रोडक्ट और एक्स को भगा देता है, एक्स को निकाल देता है, एक्स को रिमूव कर देता है। ठीक है, अब जैसे ही ये निकला जो प्रोडक्ट बना, आप चेक करो, इस रिएक्शन को बोला जाएगा सब्स्टिट्यूशन या प्रतिस्थापन हिंदी में। इसमें न्यूक्लियोफाइल ने एक्स को हटा दिया, खुद जुड़ गया, ओवरऑल बोला जाएगा न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन। तो सबसे पहली बात तो कि रिएक्शन क्या हो रही है और क्यों हो रही है, कॉन्सेप्ट और फैक्ट दोनों आपके सामने आ गया। बारी आती है इसकी मैकेनिज्म की। तो ध्यान देना, मैं आपको बता दूं कि मैंने एक वीडियो ऑलरेडी पूरा का पूरा SN1 और SN2 का बना दिया है, क्योंकि ये इतनी इंपॉर्टेंट मैकेनिज्म है कि यहां से कम से कम एक नहीं तो दो क्वेश्चन हर एग्जाम में बनते ही बनते हैं। SN1 की रिएक्टिविटी बताइए, SN2 की रिएक्टिविटी बताइए, which is most reactive towards SN1। ये ऐसे सवाल SN1 SN2 के ढेर एग्जाम्स में, बहुत सारे एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो आपको मैं बताऊं कि ये जो सब्स्टिट्यूशन हो रहा है इसकी दो मैकेनिज्म्स है, एक SN1 और एक SN2। पूरी डिटेल में ये वीडियो आप लोगों को सातवें आठवें नंबर का वीडियो है, लेक्चर नंबर 7 है आई थिंक। पूरा डिटेल में SN1 SN2 बहुत अच्छे से आपको उस वीडियो में मिलेगा। लेकिन फिलहाल अगर मैं समरी में आपको बताऊं तो SN1 के अंदर।
कार्बन हैलोजन बॉन्ड पहले ब्रेकडाउन हो जाता है और ट्रू कैटायन इंटरमीडिएट बनता है, जिस पर आकर के न्यूक्लियोफाइल जुड़ जाता है। मैं इसलिए ज्यादा डिटेल में बात नहीं कर रहा हूं क्योंकि आप उस वीडियो को पहले ऑब्जर्व करेंगे। आज इस वीडियो के साथ आपको उस वीडियो को भी देखना है जो यूट्यूब चैनल पे डल चुका है। जब आप उसको देखोगे तो आपको S N one, S N two का बहुत बढ़िया एक्सपीरियंस मिलेगा, ये मेरी गारंटी है cuet लेवल पे। और अब आप पढ़ रहे हो केमिकल रिएक्शन, तो एक रिएक्शन तो आप लोगों की मान के चलो ऑलमोस्ट उस वीडियो में हो गई है, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन। बस जो बेसिक इंट्रोडक्शन था वो मैंने आपको बताया। दूसरी एलिमिनेशन और मेटल मैं आपको बताऊंगा। मैं कह रहा हूं एस एन वन में कार्बन हेलोजन बॉन्ड टूट जाता है, कैटायन इंटरमीडिएट बनता है और उसके बाद न्यूक्लियोफाइल अटैक कर जाता है। जबकि एस एन टू के अंदर, एस एन टू के अंदर बैक साइड अटैक होता है, पीछे से आक्रमण, back side attack of nucleophile. Back side पीछे से अटैक करता है, फ्रंट से एक्स निकलता है और यहां पर ट्रांजिशन स्टेट बनती है, ट्रांजिशन स्टेट बनती है। वहां इंटरमीडिएट कैटायन बनता है एस एन वन में, यहां ट्रांजिशन स्टेट बनती है और लास्ट में जाकर के प्रोडक्ट बन जाता है। प्रोडक्ट दोनों में वही बन रहा है, लेकिन रिएक्शन की मैकेनिज्म यानी क्रियाविधि अलग-अलग है। यहां पर कार्बोकैटायन मैकेनिज्म से एस एन वन से बन रहा है, यहां कार्बो, यहां ट्रांजिशन स्टेट संक्रमण अवस्था के थ्रू एस एन टू से बन रहा है। कब, किस वक्त कौन सी मैकेनिज्म चलेगी, ये अलग-अलग फैक्टर पे डिपेंड करता है। नेचर ऑफ एल्काइल हैलाइड पे डिपेंड करेगा, थ्री डिग्री है, टू डिग्री है, वन डिग्री है। हाँ, थ्री डिग्री एस एन वन से देता है और वन डिग्री एस एन टू से देता है। ये सारे फैक्ट्स आप लोग उस वीडियो में पूरा एक्सपीरियंस लेंगे, तो इसलिए आप उस वीडियो को आज इस वीडियो के साथ में उसे भी देख लेना, आपका बहुत अच्छे से एस एन वन और एस एन टू कवर हो जाएगा। मैं आपको लेके चलता हूं, देखो बेसिक इंट्रोडक्शन मैंने यहां दे दिया, वो चीज आप वहां देख लोगे। अब मैं आपको लेके चलता हूं इसके कुछ एग्जांपल्स पे कि जो आपने देखी न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन, इसके कुछ एग्जांपल्स बताता हूं मैं आप लोगों को। Some examples of S N reaction. S N मतलब न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन। एल्काइल हैलाइड पर वैरायटी ऑफ न्यूक्लियोफाइल्स इंटरेक्ट करते हैं बच्चों, वैरायटी। NaOH ले लो, KOH ले लो। ये NaOH और KOH जो लेते हैं वो एक्वस लेते हैं, जलीय वाटर के साथ, ध्यान रखना। प्रोडक्ट बनता है अल्कोहल। तो अटैक करने वाला न्यूक्लियोफाइल कौन है? OH माइनस है। OH माइनस ने अटैक किया, X को निकाल दिया। हाँ? मैं बात करता हूं variety of reactions students, variety. अगर एक्वस मान लो प्योर वाटर ही ले ले तो, तो फिर वाटर ही अटैक करके अल्कोहल बना देगा, नो डाउट। लेकिन यदि अमोनिया ले ले या कोई और प्राइमरी एमीन सेकेंडरी एमीन, तो अमोनिया सब्स्टिट्यूशन करके बनाता है एमाइंस। अटैक करने वाला न्यूक्लियोफाइल चेंज करते चलिए, प्रोडक्ट का कंपोजिशन चेंज होता जाएगा। हाँ जी, अगर हम लें cyanide minus, cyanide minus attack कराने के लिए डाला जाता है KCN, पोटेशियम साइनाइड, तो क्या बनता है? RCN। This reaction is important क्योंकि इस रिएक्शन में यदि AgCN ले लिया जाए, सिल्वर साइनाइड, तो अटैक करने वाला न्यूक्लियोफाइल अब नाइट्रोजन हो जाता है और आइसोसाइनेट साइनाइड बनता है। ऊपर साइनाइड बन रहा है, यहाँ आइसोसाइनाइड बन रहा है। हाँ भाई, क्या ये रिएक्शन पढ़ के आए हो? याद है कुछ KCN AgCN वाली? देखे रिप्लाई दो। हाँ भाई, थंब से बता दो, KCN AgCN पढ़ के आए कोई स्टूडेंट? आदित्य आशुतोष पढ़ के आए हैं, फिरोज ने नहीं पढ़ी क्या? हाँ पढ़ी है तो याद आ गई होगी। ये सब रिएक्शंस न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन के एग्जांपल हैं। ये सब रिएक्शंस SN1 SN2 से होंगी। यदि ये 3 डिग्री होगा तो SN1 से होगी, यदि ये 1 डिग्री होगा तो SN2 से होगी, और यदि ये 2 डिग्री होगा तो निर्भर करेगा कि हेलोजन क्या है, निर्भर करेगा विलायक यानी कि सॉल्वेंट क्या लिया जा रहा है, बहुत सारे फैक्टर्स पे। क्लियर है? चलिए, तो ये कुछ एग्जांपल मैंने आपको बताए जो आपको सीखने थे न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन के। इनमें खास तौर पे KCN और AgCN का आपको ध्यान रखना होता है। क्लियर? अब मैं आप लोगों को लेके चलता हूं नेक्स्ट सेकंड रिएक्शन, वो है एलिमिनेशन।
इसे हिंदी में कहते हैं विलोपन। ये बिल्कुल एडिशन की उल्टा होता है। कल आपने एल्कीन पर एच बी आर का एडिशन किया, मार्कोनिकॉफ एडिशन आपने पढ़ा, आपको मैंने बताया एल्काइल हैलाइड बने, उसका जस्ट उल्टा चल लो, ये विलोपन वही है। तो आपने अगर कल वाली रिएक्शन को सीखा जिसमें एल्कीन पर एच बी आर का एडिशन करवा रहे थे, तो प्रोडक्ट बना, उस प्रोडक्ट से उल्टा रिएक्टेंट की तरफ आ जाओ, ये बिल्कुल वही विलोपन एलिमिनेशन कहलाएगा। मैं आपको बता देता हूं कि एल्काइल हैलाइड्स में हैलोजन मिलेगा और एक हाइड्रोजन मिलेगा, इस तरह से जनरल रिप्रेजेंटेशन दे रहा हूं आप लोगों को, और इसके साथ डाला जाएगा बेस। बेस जैसे कि अल्कोहलिक के ओ एच, हम्म, एटसेट्रा, इस तरह का कोई क्षार या बेस डाला जाता है। बेस क्या करता है ध्यान देना, बेस का मैंने बी लिख दिया, बी का मतलब क्या है, बेस है। हैलोजन की अल्फा कार्बन और ये है बीटा कार्बन। जिस कार्बन से हैलोजन अटैच है उसे कहेंगे अल्फा और उसके पास वाले कार्बन को कहेंगे बीटा। तो बीटा पे जो हाइड्रोजन है इस पर बेस अटैक करता है, ये बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन छोड़ के निकलता है और ये बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन लेके निकलता है। जब ये सारा प्रोसेस एक साथ होता है तो एल्कीन बनता है और BH बेस के साथ प्रोटोन और X माइनस। तो एग्जैक्टली जो प्रोडक्ट बन के आया इस रिएक्शन का वो एक एल्कीन होता है। और क्योंकि इस रिएक्शन के अंदर एक ही सबस्ट्रेट से हैलोजन और H निकल गए, इसीलिए इसे विलोपन यानी कि हाँ इसे एलिमिनेशन कहा जाता है। डीहाइड्रोहेलोजनेशन, आदित्य वेरी गुड, डीहाइड्रोहेलोजनेशन कहते हैं क्योंकि इसमें हाइड्रोजन और हैलोजन दोनों डी हो रहे हैं। डी का मतलब होता है निकलना, डाई का मतलब होता है जुड़ना, डी का मतलब होता है निकलना। गुड बेटा। तो कुल मिला के केमिस्ट्री ये कह रही है कि यहां पर एलिमिनेशन जस्ट उल्टा चलते तो एडिशन होता है एल्कीन पे, रिवर्स चले तो यह एलिमिनेशन हुआ है, एल्काइल हैलाइड्स की अभिक्रिया है, रिएक्शन। मैं अब केस लेता हूं इसमें एक एथिल ब्रोमाइड का। जब एथिल ब्रोमाइड पर अल्कोहलिक के ओ एच डाला जाता है तो बी आर की ये अल्फा और ये बीटा हाइड्रोजन है, यहां से एच जाएगी और यहां से बी आर जाएगा, तो अब क्या बन के आएगा, इथीन बनेगा।
इथीन बनेगा एथिल ब्रोमाइड से। सबसे बड़ी बात देखिए स्टूडेंट्स कि यहाँ पर एक कंपटीशन रिएक्शन और चलती है, वो क्या? वो ये कि एथिल ब्रोमाइड पर यदि जलीय KOH डाल दें, एक्वस KOH, एक तो अल्कोहलिक है, एक एक्वस है, याद रखना अल्कोहलिक KOH जो है वो बेस होता है, जबकि एक्वस KOH बेस नहीं है, ये न्यूक्लियोफाइल होता है। और अटैक करने वाला न्यूक्लियोफाइल इसमें OH माइनस, यहाँ पर सब्स्टिट्यूशन हो जाता है यानी प्रतिस्थापन, जबकि यहाँ पर अभी आपने एलिमिनेशन करवाया है। सब्स्टिट्यूशन होगा तो ये रिएक्शन SN1 SN2 से आप ऑलरेडी पढ़ के आ चुके हो पीछे, अल्कोहल बनेगा, एथेनॉल बनेगा एथिल ब्रोमाइड से। तो जब एल्काइल हैलाइड पर जलीय KOH डाला जाता है, एक्वस KOH, तो एथेनॉल बनता है। और जब अल्कोहलिक डालते हैं तो विलोपन यानी एलिमिनेशन होकर एल्कीन बनता है। बीटा हाइड्रोजन होनी चाहिए बस, बीटा हाइड्रोजन है तो एलिमिनेशन होगा। पता चला बीटा हाइड्रोजन है ही नहीं तो एलिमिनेशन होगा ही नहीं, तो फिर, फिर सब्स्टिट्यूशन हो जाएगा। तो अल्कोहलिक KOH से और कोई रास्ता ही नहीं बचा फिर। भाई बेस के पास प्रोटॉन है ही नहीं खींचने के लिए, तो कहाँ से होगा फिर एलिमिनेशन? ऐसे सबस्ट्रेट जैसे मैथिल ब्रोमाइड के पास बीटा हाइड्रोजन नहीं है, हाँ, इसी तरह बेंजाइल ब्रोमाइड के पास बीटा हाइड्रोजन नहीं है, तो ये विलोपन नहीं देते, ये एलिमिनेशन देते ही नहीं है, इन पे केवल सब्स्टिट्यूशन होते हैं। क्लियर? ऐसे सबस्ट्रेट जिनके पास है अल्कोहलिक KOH के साथ वो एलिमिनेशन, एक्वस KOH के साथ वो सब्स्टिट्यूशन। सब्स्टिट्यूशन की मैकेनिज्म SN1 SN2 वो आप देख ही चुके हो। और एलिमिनेशन की जो ये मैकेनिज्म हुई है इसे E2 बोलते हैं, E2, क्योंकि बीटा प्रोटॉन हेलोजन एक साथ निकल रहे हैं, ट्रांजिशन स्टेट के थ्रू ये मैकेनिज्म होती है। पर वो इतनी डिटेल में जाने की हमें रिक्वायरमेंट नहीं है, सिर्फ ये ध्यान रखना है। लेकिन जो ध्यान रखने वाली बात है, वेरी इंपॉर्टेंट केस, वो केस है टू ब्रोमो पेंटेन का, इसका टू ब्रोमो पेंटेन का केस।
वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। इस केस में अल्कोहलिक KOH डाल दिया, एएलसी मतलब अल्कोहलिक KOH। तो जाहिर सी बात है कि ये बेस देख करके आपको ये स्ट्राइक करेगा कि एल्काइल हैलाइड पर बेस दिया हुआ है तो ये विलोपन यानी एलिमिनेशन का केस है, और एलिमिनेशन का केस है तो हेलोजन की अल्फा कार्बन के पास वाले बीटा पे हाइड्रोजन इधर भी है और इधर भी है, इसे मैंने बीटा डैश कह दिया। जब दो तरह की बीटा हाइड्रोजन आ जाए तो बेस उस प्रोटॉन को खींचता है जहां से मोर स्टेबल, मोर सब्स्टिट्यूटेड, अधिक प्रतिस्थापी और अधिक स्थायित्व रखने वाली मोर स्टेबल सैटजैफ एल्कीन बनती है। ये इसका मेजर प्रोडक्ट है, मुख्य उत्पाद। हाँ, ये इसका मेजर प्रोडक्ट है। आ रहा है क्या समझ में? अगर इस तरह का सबस्ट्रेट आपके सामने आए एल्काइल हैलाइड, हाँ भाई रिप्लाई देते रहो, समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? वेरी इंपॉर्टेंट केस मानता हूं मैं एलिमिनेशन का ये एल्काइल हैलाइड चैप्टर से, कि या तो सवाल S N one S N two का आएगा केमिकल रिएक्शन से, जिसके लिए एक सेपरेट वीडियो अलग बना चुका हूं क्योंकि मुझे पता है वहां से आना ही आना है सवाल, और या फिर अगर केमिकल रिएक्शन में जाएगा तो फिर एलिमिनेशन का सवाल बनेगा जो वो इस तरह का सवाल होगा। ध्यान रखना, पहले तो अल्कोहलिक KOH एक ऑप्शन डालेगा वो अल्कोहल बना के, यानी कि प्रतिस्थापन करके सब्स्टिट्यूशन करा के, एक ऑप्शन सब्स्टिट्यूटेड प्रोडक्ट का डालेगा, दो ऑप्शन वो ये और इसके साथ माइनर वाला बनाएगा। माइनर प्रोडक्ट इसका बनता है वन पेंटीन, वन पेंटीन। हो सकता है बच्चों ऑप्शंस में नाम लिख के दे दे, जो सैटजेफ एल्कीन आई है मोर सब्स्टिट्यूटेड उसका नाम है टू पेंटीन। नॉमेनक्लेचर के दो वीडियो शुरुआत के देखना जरूरी है अगर ऑर्गेनिक के सवाल निकालने हैं तो। और ट्वेल्थ क्लास की केमिस्ट्री सेकंड में सारे चैप्टर ऑर्गेनिक वाले ही हैं, तो इसीलिए बहुत जरूरी होगा नॉमेनक्लेचर को भी सीखना। ये सेटजेफ होती है, यही मेजर है, वो हॉफमान होती है, वो माइनर है, उस पे फोकस नहीं करना, इस पे ही फोकस करना था। ये एलिमिनेशन रिएक्शन की बातचीत हो चुकी है। जैसा कि मैं आप लोगों से केमिकल रिएक्शन एल्काइल हैलाइड की चर्चा कर रहा हूं, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन और एलिमिनेशन होने के बाद मैं आपको ले चलता हूं लास्ट छोटी सी रिएक्शन, रिएक्शन विद मेटल की तरफ। ये लास्ट रिएक्शन होगी।
रिएक्शन विद मेटल। पर आप इसमें एक रिएक्शन, एक रिएजेंट पढ़ोगे जिसे नोबेल मिल चुका है, नोबेल प्राइज मिल चुका है। मैं बात कर रहा हूं सबसे पहली रिएक्शन ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के प्रिपरेशन की। एल्काइल हैलाइड की रिएक्शन जब मैग्नीशियम मेटल से कराते हैं, यह रिएक्शन ड्राई ईथर यानी कि शुष्क ईथर की उपस्थिति में, यह विलायक है, सॉल्वेंट है, ईथरल सॉल्यूशन में करवाई जाती है। यह रिएक्शन ईथरल सॉल्यूशन में करवाई जाती है और इस रिएक्शन में बनता है आर एम जी एक्स, जिसे ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के नाम से जाना जाता है। और विक्टर ग्रिग्नार्ड नाम के केमिस्ट को, साइंटिस्ट को इस रिएजेंट को बनाने के लिए 1912 के अंदर नोबेल प्राइज दिया गया था विक्टर ग्रिग्नार्ड केमिस्ट को। This is called Grignard reagent. कैसे बना? कुछ नहीं, कार्बन हैलोजन बॉन्ड ब्रेक हुआ है, मैग्नीशियम इस बॉन्ड में ऑक्सीडेटिव इंसर्शन कर चुका है। ऑक्सीडेटिव इंसर्शन का मतलब है खुद का ऑक्सीडेशन करता हुआ इस बॉन्ड में इंसर्ट हो गया है। यहां मैग्नीशियम जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट में था, यहां प्लस टू में कन्वर्ट हो गया है। इस रिएक्शन का, इस रिएजेंट का बनने का सबसे बड़ा ड्राइविंग फोर्स ये है, magnesium plus two is more stable than magnesium zero. ये ध्यान रखना, magnesium plus two oxidation state में ज्यादा स्टेबल होता है क्योंकि इसका ऑक्टेट पूरा हो जाता है प्लस टू के अंदर। जीरो में वो लेस स्टेबल होता है, प्लस टू में वो ज्यादा स्टेबल होता है, इसीलिए तुरंत ऑक्सीडेशन करके, ऑक्सीडेटिव इंसर्शन करके ग्रिग्नार्ड बना लेता है। यह रिएक्शन ईथरल सॉल्यूशन में करवाई जाती है। यह रिएक्शन वाटर में नहीं करवाते क्योंकि ग्रिग्नार्ड इतना ज्यादा रिएक्टिव होता है, अगर आपने एच टू ओ सॉल्वेंट ले लिया, वाटर ले लिया, तो ये उससे रिएक्शन करके सारा का सारा एल्केन में कन्वर्ट हो जाता है, एसिड बेस रिएक्शन हो जाती है यहाँ पे। तो आप तो यही चाहते हो ना कि ग्रिग्नार्ड बन के आए, ऐसा थोड़ी चाहोगे कि ग्रिग्नार्ड बना और एच टू ओ से रिएक्शन करके खुद ही खत्म हो गया। इसलिए ग्रिग्नार्ड रिएजेंट की प्रिपरेशन कभी भी वाटर में नहीं कराते, ग्रिग्नार्ड हमेशा ईथरल सॉल्यूशन में करवाते हैं। ड्राइविंग फोर्स देख लिया, एल्काइल हैलाइड की मेटल से रिएक्शन, मेटल मैग्नीशियम मेटल ही तो है, हाँ, alkali earth metal S block में पढ़ते हो कि नहीं पढ़ते हो? इसी तरह, इसी तरह यदि लिथियम मेटल से कराएं, दो लिथियम मेटल रिएक्ट करती है ईथरल सॉल्यूशन में और सुपर ग्रिग्नार्ड यानी कि आर एल आई बनता है, ठीक है। और लास्ट रिएक्शन क्या है? लास्ट रिएक्शन है।
सोडियम मेटल से। पीछे मैग्नीशियम से बढ़ी ग्रिग्नार्ड बन गया, लिथियम से बढ़ी सुपर ग्रिग्नार्ड बन गया, और सोडियम से जब रिएक्शन होती है वही ईथरल सॉल्यूशन के अंदर, तो स्टूडेंट केमिस्ट्री चेंज हो जाती है। दो सोडियम मेटल एक साथ दो एल्काइल हैलाइड पे रिएक्ट करता है, दो NaX निकलते हैं और रेडिकल मैकेनिज्म से हायर एल्केन बन के आ जाते हैं। बताओ बच्चों इस रिएक्शन का क्या नाम है? बताओ इस रिएक्शन का क्या नाम है? चैट में रिप्लाई करो। Wurtz reaction Aditya, very good, शाबाश। इस रिएक्शन को बोला जाता है वुर्ट्ज रिएक्शन। और वुर्ट्ज जो है वो एल्काइल हैलाइड की रिएक्शन है ओनली। आगे आप अगला चैप्टर कल जब पढ़ोगे तो आपको वुर्ट्ज फिटिग और फिटिग रिएक्शन हेलो एरीन में पढ़ाऊँगा कल की क्लास के अंदर, लेकिन आज वुर्ट्ज, और सबसे बड़ी विशेषता यह है कि वुर्ट्ज से जो एल्केन बनती है वो इवन नंबर वाली यानी सम संख्या वाली एल्केन बनाने के लिए वुर्ट्ज बेस्ट मेथड है। विषम यानी कि ऑड नंबर वाली एल्केन बनाने के लिए वुर्ट्ज को काम में नहीं लेते, वहाँ ड्रॉबैक आ जाती है। पर इतना डिटेल में अभी वुर्ट्ज नहीं पढ़ना, केवल इतना सा ध्यान रखना है एल्काइल हैलाइडों की रिएक्शन सोडियम से कराएँगे तो दो आर अटैच। जैसे मान लो इस रिएक्शन में अगर मैथिल क्लोराइड लें, सोडियम से रिएक्शन करवाएँ, तो आप जानते हो इस रिएक्शन का प्रोडक्ट एथेन बनेगा। क्लियर? तो आपने केमिकल रिएक्शंस पढ़ ली Haloalkane में, फिजिकल प्रॉपर्टी आज आपने देख ली, और पिछले क्लास यानी पिछले वीडियो के अंदर आप लोगों ने मेथड ऑफ प्रिपरेशन और क्लासिफिकेशन पढ़ लिया था। अच्छे से वीडियो को दोबारा चेक कर लेना, देख लेना, कोई चीज समझ में नहीं आती है, ठीक है ना। डाउट क्लास आपकी फिर हम आगे रखेंगे। और जैसा कि पंकज सर ने भी बताया है, आप लोगों का यूनिट वाइज टेस्ट पेपर वगैरह सब अपलोड है, तो अब आप Haloalkane चैप्टर को पढ़ने के बाद आप उसके टेस्ट को दें बाकायदा जाके ऐप पर, साथ के साथ तैयारी करते चले। ठीक है बच्चों, कल मिलें, ओके।